नमस्कार दोस्तों SBI Securities weekly podcast में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी के अगले सप्ताह के महत्वपूर्ण लेवल्स की चर्चा करेंगे और साथ ही आने वाले सप्ताह में ऐसे कौन से सेक्टर्स और स्टॉक्स हैं जिन पर हमारी नज़र होनी चाहिए, इस पर भी हम बात करेंगे। फ्रेंड्स, अगर हम प्राइस एक्शन पर्सपेक्टिव से देखें तो लास्ट वीक में आरबीआई द्वारा अपनी प्रमुख ब्याज दरों को स्थिर रखने के साथ साथ जो जीडीपी की दरें हैं उनको और उन्नत करने के कारण निफ्टी ने एक नई fresh all time high register की। निफ्टी ने इस वीक के लिए थ्री परसेंट गेन्स इंकर किया, वहीं बैंक निफ्टी ने तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट के गेन्स के साथ इस वीक को क्लोज किया। कुल मिलाकर हम अगर बड़ी जो पिक्चर है उसको देखें तो बैंक निफ्टी अपने सितंबर के स्विंग हाई से डेढ़ परसेंट अधिक पर कारोबार कर रहा है, वहीं निफ्टी करीब साढ़े तीन परसेंट अधिक कारोबार कर रहा है। स्मॉल कैप और मिड कैप इंडेक्स को देखें तो उन्होंने इस वीक निफ्टी की तुलना में रिलेटिवली कमजोर प्रदर्शन दिखाया। यहाँ स्मॉल कैप तकरीबन ढाई परसेंट तेज होकर बंद हुआ, वहीं मिड कैप इंडेक्स करीबन डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ बंद होने में कामयाब रहा। अगर हम डॉलर इंडेक्स को देखें तो डॉलर इंडेक्स 103 104 के जो लेवल है उन पर स्थिर हो गया है और साथ ही यूएस की जो 10 इयर्स ट्रेजरी बॉन्ड यील्ड है वो 4.3 परसेंट के आसपास कमजोर कारोबार कर रही है। ये दोनों ही चीजें इंडियन मार्केट्स में लिक्विडिटी के जारी रहने का संकेत देती है। इसके अलावा अगर हम एक नज़र दौड़ाएं ब्रेंट क्रूड ऑयल पर तो वह काफ़ी कमज़ोर बना हुआ है, फिलहाल 75 76 डॉलर के आसपास कारोबार कर रहा है। यह इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया एक ऑयल को इंपोर्ट करने वाली अर्थव्यवस्था है और कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट आना यह हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। ब्रेंट क्रूड का जो ओवरऑल अगर हम ट्रेजेक्ट्री देखें तो वह इस बात का संकेत देता है कि यह 72 से 70 डॉलर प्रति बैरल तक आने वाले टाइम में गिर सकता है। कुल मिलाकर यह सारे ही संकेत इंडियन इक्विटी मार्केट्स के लिए पॉजिटिव है। एक अगर हम ग्लोबल मार्केट्स पे एक नज़र दौड़ाएं तो पता चलेगा कि एस एन पी 500 जो कि लास्ट 11 सेशन से मजबूत चल रहा था, उसने फाइनली 45 50, 45 80 के अपने जो शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस जोन है उसको पार कर लिया है और वह अब ऊपर की ओर 4710, 4740 की ओर बढ़ रहा है। वहीं अगर हम, हम यूरोपियन इंडेक्स को देखें तो वह भी इस हफ्ते डेढ़ से दो परसेंट की बढ़त हासिल करने में कामयाब रहा। इससे क्या पता चलता है कि इससे यह पता चलता है कि जो ओवरऑल ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स के सेंटिमेंट्स हैं वो पॉजिटिव बने हुए हैं। और अब आने वाले जो 13 दिसंबर को यूएस की फेड मीट है उस पर सभी की जो है नज़र अब रहेगी।
बात करें अगर हम निफ्टी के लेवल्स की तो पिछले कुछ सत्रों में मजबूत तेजी के बाद 20,700, 20,800 जो कि एक गैप जोन है, ये एक अच्छे सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा और जब तक यह जोन होल्ड है तब तक इंडेक्स के 21,280 से 21,400 के अपने और और भी ऊपर के लेवल्स की ओर रैली को हम जारी रखते हुए देख सकते हैं। वहीं अगर हम निफ्टी के नेगेटिव साइड पे बात करें तो 20,700 से नीचे इंडेक्स जो है 20,450 पे रखे गए अपने सपोर्ट जोन को रिटेस्ट कर सकता है। यहाँ एक और ध्यान देने वाली बात यह है कि आरएसआई जो है वो 85 86 के ओवरबॉट टेरिटरी में पहुंच गया है, जिसका यह अर्थ नहीं है कि इंडेक्स को शॉर्ट किया जाए, बल्कि यह है कि इंडेक्स जो है वो कंसोलिडेशन में जा सकता है। और साथ ही जो 13 दिसंबर को होने वाली यूएस की फेड बैठक है उस पर भी ओवरऑल ग्लोबल मार्केट्स का जो मूड है वो वेट एंड वॉच में रहेगा। फ्रेंड्स, अगर हम वीक ऑन वीक स्टडी करें तो निफ्टी फ्यूचर्स में तकरीबन साढ़े तीन परसेंट की तेजी के साथ ही 22 परसेंट का ओपन इंटरेस्ट जुड़ा, जो कि पिछले सप्ताह में बनी लॉन्ग पोजीशंस के और भी ज्यादा मजबूत होने का संकेत देती है। वहीं अगर हम ऑप्शंस को स्टडी करें तो 21,000 और 21,200 के स्ट्राइक में महत्वपूर्ण कॉल राइटिंग देखी गई है। वहीं पुट के फ्रंट पर 20,900 और 20,800 में काफी ओपन इंटरेस्ट जुड़ते हुए देखा गया है। कुल मिलाकर अगर हम शॉर्ट टर्म रेंज की बात करें तो 20,700 नीचे की ओर, वहीं ऊपर की ओर 21,250 से 21,350 की रेंज निकलकर आ रही है। अस्थिरता सूचकांक यानी वोलेटिलिटी इंडेक्स को जब हम स्टडी करते हैं तो पता चलता है कि वह अभी 200 डीएमए का जो जोन है उसके ऊपर चल रहा है। अभी वह 12.50 पर ट्रेड कर रहा है और आगे बढ़ते हुए 14.50 यानी 14.50 के स्तर से ऊपर किसी भी स्थायी कदम से शॉर्ट टर्म में इंडिया विक्स में 17.50 से 19 के लेवल तक तेज उछाल आ सकता है। वहीं अगर हम नीचे की ओर बात करें तो 11 के नीचे इंडिया विक्स 9 से साढ़े नौ के अपने जो सपोर्ट जोन है वहां तक फिसल सकता है। चलिए अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी के लिए ये हफ्ता कमाल का रहा, शानदार रहा और बहुत ही यादगार भी रहा। बैंक निफ्टी ने तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट की तेजी दर्ज की और मैं एक यहाँ पे एक आंकड़ा देना चाहूँगा कि ऐसी साढ़े पाँच परसेंट की जो शानदार तेजी है आखिरी बार हमने जुलाई 2022 में देखी थी। और इसी शानदार तेजी के साथ बैंक निफ्टी ने अपने जुलाई और सितंबर में बने स्विंग हाइज 46,300 के जोन को पार करने में कामयाबी दिखाई और अब हमें लगता है कि यह जो 46,300, 46,500 का जोन है आगे चलकर एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा और जब तक यह जोन इंटैक्ट है तब तक 47,950, 48,080 तक जो रैली है उसको हम कंटिन्यू होते हुए देख सकते हैं।
वहीं अगर हम नीचे की ओर बात करें तो गुरुवार का जो लेवल है 46,300, 46,500 का अगर वो नीचे की ओर टूटता है तो इंडेक्स 45,800, 45,600 पे रखे गए अपने पुराने सपोर्ट जोन को रीटेस्ट कर सकता है। बात करें फ्यूचर्स डेटा की तो वीक ऑन वीक अगर हम देखें तो बैंक निफ्टी में जो ओपन इंटरेस्ट का एक्शन है वो सपाट ही रहा, यानी फ्लैट ही रहा, जबकि कीमतें जो है वो तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट से बढ़ी। तो ये जो रैली है वो शॉर्ट कवरिंग की जो प्रकृति है उसका संकेत देती है। फ्रेंड्स, अगर हम ओपन इंटरेस्ट का एनालिसिस करें तो 47,000 और 46,800 के पुट में, वहीं 47,500 और 48,000 के कॉल में महत्वपूर्ण ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप होते हुए देखा गया है। यह जो ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप होते हुए देखा गया है उससे हमें एक रेंज पता चलती है जो कि है बैंकिंग इंडेक्स के लिए 46,300 नीचे की ओर और 48,000 की रेंज ऊपर की ओर। तो 46,300 से 48,000 की ओवरऑल रेंज हम मानकर चल सकते हैं आने वाले वीक के लिए। तो चलिए निफ्टी बैंक निफ्टी की तो बात हो गई। अब हम देखते हैं कि ऐसे कौन से सेक्टर्स और स्टॉक्स हैं जो मोमेंटम में बने हुए हैं और ये आने वाले टाइम में भी अच्छा प्रदर्शन दिखा सकते हैं। तो अगर हम इस हफ्ते देखें तो कई सारे सेक्टर्स जैसे कि financial services, pharma, cement, mid cap IT, oil and gas, auto, infrastructure, ये सभी पॉजिटिव तो नजर आ रहे हैं, लेकिन यह सभी कहीं ना कहीं अपने ओवरबॉट जोन की तरफ पहुंच गए हैं क्योंकि इनकी जो आरएसआई है वह 82 से 84 के लेवल्स पर पहुंच गई है। यह कहीं से भी शॉर्ट जाने का संकेत नहीं देता है, लेकिन हमें लगता है कि ये सेक्टर्स जो है वो कंसोलिडेशन में ज़रूर जा सकते हैं और यहाँ पे हमको सेक्टोरियल रोटेशन होते हुए नज़र आ सकता है। यहाँ एक बहुत अच्छी चीज़ हमें देखनी चाहिए कि हमें सिर्फ क्वालिटी जो कंपनीज है उन पर ध्यान देना चाहिए, साथ ही ओवर लेवरेज पोजीशंस पर लगाम रखनी चाहिए और जहां तक हो सके हेज होना चाहिए। अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो ऐसे स्टॉक्स जिनके अंदर डेरिवेटिव डेटा भी काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है, उनमें प्राइवेट बैंकिंग स्पेस से Axis bank, HDFC bank, ICICI bank, वहीं पीएसयू स्पेस से केनरा बैंक, पीएनबी जैसे नामों में एक अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग नजर आ रही है और लगता है कि आने वाले हफ्ते में ये अपमूव और एक्सटेंड हो सकता है। एक ऐसा सेक्टर जो अप्रैल 2022 के बाद अब अपने हायर लेवल्स पे पहुंचा है वो है आईटी, और अब हमें लगता है कि मिड कैप नाम जो जैसे L T T S, L T I, Coforge और लार्ज कैप में Infosys, T C S, H C L Tech, यह जो है आने वाले हफ्ते में आउट परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। मोमेंटम जो है वो कैपिटल गुड्स शेयरों में भी कंटिन्यू होते हुए दिखा, जैसे कि L T, Cummins, Siemens, भेल एंड पावर में टाटा पावर ने तो बहुत ही शानदार प्रदर्शन इस हफ्ते दिखाया। इस तरह के जो नाम है हमें लगता है कि इनमें आगे भी जो मोमेंटम है वो और जो स्ट्रेंथ है वो आगे कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। मेटल इंडेक्स की बात करें तो डॉलर इंडेक्स के 103.5 के लेवल्स के नीचे आ जाने से JSW steel, SAIL, JSPL, Tata steel और हिंडाल्को जैसे मेजर मेटल नामों में अच्छा अपमूव दिखाई दिया।
सीमेंट भी कोई ज़्यादा पीछे नहीं रहा। सीमेंट में भी हम देखेंगे तो Dalmia Bharat, UltraTech cement, Ambuja cement, इनमें एक अच्छा खासा बिल्डअप हमको नजर आया। वहीं ब्रॉडर मार्केट्स में Reliance, Titan, H D F C A M C, L I C housing finance, Bajaj Finserv, Sun Pharma, IndiGo, H A L, B E L, Concor, Bharat Forge ऐसे नामों में एक अच्छा खासा मूव भी हमको नजर आया और ये एक्सपेक्टेड है कि यहाँ से भी इनमें जो मूव है वो कंटिन्यू होते हुए हमको अगले हफ्ते दिखाई दे सकता है। जब मार्केट का एनालिसिस करते हैं तो F I D I data को देखना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। F I D I data का अगर हम एनालिसिस करें तो हमें पता चलता है कि दोनों ही इस हफ्ते नेट बायर्स रहे, जहां पर एफ I I ने तकरीबन नौ हज़ार दो सौ बावन करोड़ रुपए की खरीदारी की, वहीं डी I I ने चार हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपए की खरीदारी की। एफ I I का जो लॉन्ग शॉर्ट रेशियो है वह अब सुधर कर अट्ठावन परसेंट हो गया है, जो कि पिछले हफ्ते सिर्फ अड़तीस परसेंट था। स्टॉक फ्यूचर्स के फ्रंट पर अगर हम बात करें तो एफ I I ने सोलह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स खरीदे हैं। ओवरऑल डेटा पॉजिटिव है और जब तक निफ्टी में बीस हज़ार सात सौ और बैंक निफ्टी में छियालीस हज़ार चार सौ का लेवल बना हुआ है तब तक गिरावट पर खरीदारी की ही व्यू से काम करना ज़्यादा बेहतर है। ओवरऑल अगर हम संक्षेप में कहें तो अगले कुछ दिनों के लिए निफ्टी का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो बीस हज़ार सात सौ, बीस हज़ार सात सौ पचास का जोन, वहीं रेजिस्टेंस के लिए इक्कीस हज़ार दो सौ अस्सी, इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास का जोन रहेगा। बैंक निफ्टी के लिए छियालीस हज़ार दो सौ पचास, छियालीस हज़ार तीन सौ पचास का जो जोन है वो एक अच्छा सपोर्ट निकल कर आ रहा है और रेजिस्टेंस के तौर पर forty seven nine fifty, forty eight one hundred के आसपास हमको रेजिस्टेंस नज़र आ सकता है। तो दोस्तों आज के वीकली पॉडकास्ट में इतना ही। आप सभी का शुक्रिया इस पॉडकास्ट को नियमित रूप से सुनने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए। Thank you so much everyone.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.